दोस्तो किर्केट में उन खिलाडियों को बहुत सम्मान मिलता है जिन्होंने पर्थम सरी किर्केट में अपने बल्ले से कमाल किया होता है इसमें टेश्ट किर्केट के आकड़े भी जुड़े होते हैं इसलिए पर्थम सरी किर्केट और भी एहम हो जाता है जैतार खिलाडियों के लिए राष्टी टीम में खेलने का रास्ता भी यहीं से होकर गुजरता है पर्थम सरी किर्केट में कई ऐसे बल्लेबाज हुए हैं जिन्होंने अपने सांदार बल्लेबाजी से बहुत सारे रन बनाए हैं और जाहिर सी बात है बहुत सारे रन बनाने के लिए बहुत सारे सतक भी बनाए होगे इसलिए आज के इस वीडियो में हम ऐसे ही पाच खिलाडियों के बारे में बताएंगे जिन्होंने प्रथम स्रणी किरकेट में देड़ सो से ज्यादा सतक और लगभग पचास हजार या उससे ज्यादा रन बनाने का करनामा किया है लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि इस सूची में किरकेट के भगवान सचीन तेंदूलकर, सौडान ब्रेडबैंग और ब्रायन लारा जैसे खिलाडी सामिल नहीं है तो आखिर कौन ओ खिलाडी हैं जिन्होंने प्रथम स्रणी किरकेट में ये करनामा अपने नाम दर्ज किया है तो ये जानने के लिए बीडियो के अंत तक जरूर बने रहे लेकिन बीडियो सुरू करने से पहले यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि किरकेट से जुड़ी नईयों पुरानी जानकारी आपको समय पर मिलता रहे हैं तो चलिए बीडियो को सुरू करते हैं पर्थम सेड़ी किरकेट में सबसे ज्यादा सतक जड़ने वाले बल्लेबाजों में पाचवे नमबर पे आते हैं इंगलेन के दिगज बल्लेबाज जोब बाइकाट जो बाइकार्ट के नाम पर्थम स्रेडी किर्केट में देड़ सो से ज्यादा सतक जड़ने का रिकोर्ड दर्ज है बाइकार्ट ने 1962 से 1986 के बीच 609 पर्थम स्रेडी मैचों में 56.083 के उसस से 48,446 रन बनाया है उन्होंने अपने पर्थम स्रेडी केरियर में कुल 151 सतक जड़े हैं वही पर बाइकार्ट ने अपने टेस्ट केरियर में 8,000 से ज्यादा टेस्ट रन भी बनाया है नमबर फोर पर्थम स्रेडी किर्केट में सबसे ज्यादा सतक जड़ने वाले बल्ले बाजों में चोथे नमबर पे आते हैं इंगलेंड के फील मीड फील मीड ने 1905 से 1936 के बीच 814 पर्थम स्रेडी मैज खेले और 55,000 से ज्यादा रन जड़ते हुए कुल 153 सतक जमाए इनका बल्लेबाजी ओसर 47.67 का रहा हलाकि इंटरनेशनल किर्केट में फील मीड ने महाज 1000 टेस्ट रन ही बना सके पेशक और पर्थम स्रेडी किर्केट में सरवाधिक रन बनाने के मामले में चोथे नमबर पर हैं लेकिन एक मामले में वो नमबर एक पर भी हैं फील मीड किसी एक टीम के तरब से किर्केट इतिहास में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाडी हैं उन्होंने ह एम्प सायर की तरब से खेलते हुए 48,892 रन बनाये थे। ये रिकोर्ड आज तक कोई भी खिलाडी नहीं तोड़ सका है। इस लिस्ट में तीसरे नमबर पर आते हैं इंगलेन के वाली हमंड। वाली हमंड ने 1920 से 1901 के दोरान पुल 634 पर्थम स्रड़ी मैच खेलते हुए पुल 50,511 रन बनाये। वाली हमंड ने अपने पर्थम स्रड़ी कैरियर में पुल 116 सतक जड़े हैं। इनका बल्लेबाजी ओसर 56.1 सुन्य करा हा। वाही पर वाली हमंड ने अपने इंटरनेशनल किर्केट में 7000 से ज्यादा टेस्ट रन भी बनाये हैं। पर्थम स्रड़ी किर्केट में दूसरे सबसे ज्यादा सतक जड़ने वाले बल्लेबाज भी इंगलेन के ही पेटसी हेडरेन हैं। पेटसी हेडरेन ने 1907 से 1937 के बीच 833 पर्थम स्रड़ी मैच खेलते हुए कुल 170 सतक जड़े हैं। पेटसी हेडरेन ने पर्थम स्रड़ी किर्केट में 50.880 की बल्लेबाजी उसत से कुल 77511 रन बनाये हैं। इंटरनेशनल केरियर में इनके नाम 3,000 से ज्यादा टेस्ट रन दर्ज हैं। नमबर वन पर्थम स्रड़ी किर्केट में सबसे ज्यादा सतक जड़ने का रिकोर्ड्स इंग्लेंड के दिगज बल्लेबाज जेक्स हॉप्स के नाम दर्ज है। जेक्स हॉप्स ने कुल 199 पर्थम स्रड़ी सतक जड़े हैं। जेक्स हॉप्स ने 1905 से लेकर 1934 तक अपने कैरियर में पुल 834 पर्थम स्रड़ी मैच खेले। जेक्स हॉप्स अपने इंटरनेशनल कैरियर में भी 5000 से ज्यादा टेस्ट रन बनाए हैं। तो दोस्तो ये रह पर्थम सिरी क्रिकेट में सबसे ज्यादा सतक लगाने वाले पाँच बल्लेबाज ये जानकारी आपको कैसी लगी यदि ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो प्रीज वीडियो को लाइक और सेर जरूर करें